सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I hope क्या सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. सो आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है स्टार्ट करने वाले हैं हमारे blend modes. और blend modes जो है काफ़ी अमेजिंग होते हैं क्योंकि ये बहुत सारे अच्छे अच्छे कंपोजिट्स बनाने के लिए हमारे पास में ये काम में आ सकते हैं। तो आज बेसिकली हम जो है blend modes की शुरुआत करने जा रहे हैं। सारे के सारे blend modes आज की इस वीडियो के अंदर कवर अप नहीं हो सकते, तो इसलिए आज हम सिर्फ स्टार्टिंग के दो ग्रुप्स के बारे में आज हम जानने वाले हैं। अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास में ऐसे लाइंस है, लाइंस के ऊपर और नीचे जो है हमारे पास में ग्रुप्स हैं। सो हम आज ऊपर वाले जो दो ग्रुप्स हैं उनके बारे में जानने वाले हैं। The first group is called normal group and the second one is called darken group. ठीक है, जो नॉर्मल ग्रुप है ये हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं और because ये बाय डिफॉल्ट होता है, तो अगर हम देखें ये नॉर्मल है तो इसमें नॉर्मल में क्या होता है, अगर हम देखें नॉर्मल में बिल्कुल चीज़ें नॉर्मल रहती है। अगर हम इसकी ओपेसिटी कम करके देखें सेम चीज़ होती है, बिल्कुल नॉर्मल में हमारे पास में यहाँ पे चीज़ें हो रही होती हैं। ठीक है, और एक आता है डिजॉल्व। नॉर्मल ग्रुप के अंदर एक नेक्स्ट होता है डिजॉल्व, और डिजॉल्व जो है ये थोड़ा सा ट्रिकी होता है। इसमें क्या है, अभी मैंने नॉर्मल में डिजॉल्व किया, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें 1% भी आपका कोई चेंज नहीं आया। चेंज कब आएगा? अगर आप इसकी ओपेसिटी कम करोगे। तो अगर आप देखें, अगर मैंने इसको नॉर्मल में कम किया तो हमारी ओपेसिटी कुछ ऐसी दिख रही है। वहीं सेम अगर मैंने डिजॉल्व में किया तो हमारे पास में कुछ इस टाइप के पिक्सलेटेड इफेक्ट हमारे पास में देखने को मिलता है, राइट। ये बेसिकली डॉट्स के साथ में या पिक्सल्स के साथ में जो है ओपेसिटी को कम करता है। जितने ज़्यादा आप ओपेसिटी रखोगे उतने ज़्यादा ये पिक्सल्स रखेगा, जितने कम रखोगे उतने ज़्यादा कम होते चले जाएंगे इसकी ओपेसिटी, राइट। सो अगर आप देखें मैंने इसको कम किया कम किया, सो अगर आप देखें तो ये कम होता जा रहा है। सो ये होता है हमारा that is dissolve, right. फिर हम चलते हैं next, that is darken group. अब ये स्टार्ट होता है अपना डार्कन ग्रुप। डार्कन बेसिकली हमारे जितनी भी डार्क है या ब्लैक कलर्स के साथ में अगर हमको कुछ कंपोजिट्स वगैरह रेडी करने हैं तो वहाँ पे हमारा उसमें डार्कन काम आता है। अब अगर आप देखें तो ये जो है, मैं पहले इसको नॉर्मल पे करता हूँ। ये मैंने एक ना इमेज बना के रखी है जिसके अंदर ये हमारी, अगर मैं देखूँ तो सबके अंदर 10 का डिफरेंस है। यहाँ पे देख लो 100 है brightness, then 90, then 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 0, right. So ये सारा क्या सारा इस तरीके से जो है हमारे पास में ये स्ट्रिप बनी हुई है। अब अगर मैं इसको मैंने कर दिया डार्कन, तो अब अगर आप देखें जो हमारा ब्लैक कलर है वो स्टिल अभी भी हमारा जो डार्कन कलर है वो 0 चल रहा है, ब्राइटनेस 0। ऊपर चले 10 हो गया, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, यानी कि सारे के सारे ब्राइटनेस सेम है। लेकिन अब अगर आप देखें हमारे साथ में इस बार कुछ सैचुरेशन भी आ रही है, हू के साथ में सैचुरेशन भी चेंज हो रही है। अब अगर आप देखें आर के अंदर देखना तो आर के अंदर हमारा जो कलर है वो चेंज हो रहा है। क्यों? क्योंकि अब हमने जो है पीछे एक पूरा फुल रेड कलर डाल के रखा है जिसका हमारा कोड है SH0, S100 और B100, यानी कि ब्राइटनेस और सैचुरेशन फुल है, राइट। सो इसके ऊपर अगर हम इस टाइप से डालते हैं तो ये क्या कर रहा है हमारे पास में, डार्कन सिर्फ इतनी चीज़ करता है कि हमारे पास में जो फुल ब्लैक है उसको फुल ब्लैक रहने देता है, और जो फुल वाइट है इन दोनों फुल वाइट को पूरा गायब कर देता है, फुल वाइट जो चीज़ है वो गायब हो जा रही है, ठीक है। अब अगर मैं देखूँ, मैं इसको जो इसकी जो ब्राइटनेस है, जो हमारा नीचे वाला कलर है, अगर मैं इसकी ब्राइटनेस सिर्फ कम करूँ, ब्राइटनेस हमारा ये है, तो अगर आप देखिए ऊपर से हमारी जो स्ट्रिप्स है वो गायब होनी शुरू हो चुकी हैं। क्यों? क्योंकि हमारी जो ब्राइटनेस अभी है हमारी जो मेन लेयर के ऊपर, और जो ब्राइटनेस जो हमारा नीचे वाला कलर है, अगर उन दोनों की ब्राइटनेस सेम होती है तो वो वहाँ पे कैंसिल आउट हो जाती है, राइट। कैसे कैंसिल आउट होती है? अब अगर आप स्टार्टिंग में देखें, मैंने इसको अभी यहाँ पे कर दिया तो ये 100 है और हमारा सबसे ऊपर वाला अपने को याद है कि 100 था, तो 100 100 वो दोनों कैंसिल आउट हो गए, तो वहाँ पे ये सिर्फ हमारा कलर दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा। अभी अगर मैं इसको नीचे लाकर 90 पे ले आऊँ तो अब अगर आप देखें तो हमारा 90 वाली जो लाइन है वो भी गायब हो गई। क्यों? क्योंकि वो दोनों कैंसिल आउट हो गए। उसके ऊपर के जितने भी हैं, लाइक 90 से ऊपर 100 या 91, 2, 3 जितने भी है वो सारे के सारे अपने आप कैंसिल आउट हो जाएंगे। 50 करके दिखा दूँ, सेम चीज़ करता है, उसके ऊपर के 50 तक के सारी की सारी आपको लेयर्स दिखेंगे, उसके ऊपर वाले जितने भी है वो कैंसिल आउट हो जाते हैं। सो ये होता है हमारा डार्कन blend mode, राइट। अब आगे बढ़ते हैं, फिर आता है हमारे पास में मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई इसको कोई मतलब नहीं है आपकी ब्राइटनेस नीचे वाले की कितनी है, ये बस डाल देगा आपके उसके ऊपर। अगर आप देखें हमारी ऊपर से लेकर नीचे तक की कोई भी स्ट्रिप गायब नहीं हो रही, सारी की सारी दिख रही है। हाँ, डार्क भले ही हो रही है लेकिन सारी की सारी विजिबल है, which means ये कोई भी इफेक्ट आपको उस पर देखने को नहीं मिलता, ठीक है। ये होता है आपका मल्टीप्लाई। अब आगे बढ़ते हैं, फिर आता है हमारा कलर, सॉरी इसको नहीं, इसको करना, मल्टीप्लाई के बाद फिर आता है कलर बर्न। अब अगर आप देखिए कलर बर्न करते ही हमारे पास में सारा का सारा जितने ये वाला लेयर बिल्कुल एम्प्टी हो गया, खाली हो गया। क्यों हो गया खाली? अब देखिए अगर मैं इसको नीचे लेकर आता हूँ, मेरी जो नीचे वाला कलर है इसको नीचे की तरफ लेकर आता हूँ, तो अब अगर आप देखें तो हमारे पास में अगर ये फुल वाइट है तो कलर बर्न का पहला पॉइंट होता है कि अगर कोई चीज़ फुल वाइट है यानी कि उसकी ब्राइटनेस 100% है तो उसके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। अभी देखो नीचे अगर मैंने इसका जो कलर है इसका मैंने इसकी ब्राइटनेस 100 करके रखी है, तो अगर वहाँ पे 100 रहेगा ना तो वो वहाँ पे शो नहीं होगी, विजिबल नहीं होगी। अगर उसका दोनों का जो अगर let's say हमारे पास में ऊपर वाले का 100 चल रहा था और नीचे वाले का अभी हमारे पास में 83 है, दोनों सेम नहीं है, राइट। और ये पूरा अगर जो है देखा जाए तो ये पूरा फुल वाइट नहीं हो रहा है। सो इसलिए यहाँ पे क्या कर रहा है, अगर आप देखें तो हल्का सा ये धीरे धीरे शो करना चालू कर रहा है और बाकी जो इसकी नीचे वाली है ये सारी की सारी डार्क होती चली जाएंगी। तो कलर बर्न बेसिकली इसका सिर्फ इतना सा काम होता है, ये वाइट्स के ऊपर बिल्कुल काम नहीं करता, बाकी सारे कलर्स पे ये काम करता है और एक्सट्रीम काम करता है।
ठीक है। ये होता है आपका कलर बर्न। और इसी का मिलता जुलता भाई that is linear burn. अब कलर बर्न में बिल्कुल कुछ भी नहीं दिख रहा था, लीनियर बर्न क्या करता है, इसके पास कोई भी आए, वाइट आए, ब्लैक आए, कैसा भी आए, ये उसके ऊपर जो है डाल देगा। जैसा भी आपका इफेक्ट है वो सारा का सारा इफेक्ट डाल देगा। जैसा मल्टीप्लाई में कर रहे थे वैसे ही सेम यहाँ पे जो है करने की कोशिश यहाँ पे कर रहा है। फिर आता है हमारा next that is darker colour. और डार्कर कलर बेसिकली हमारा जो सबसे ऊपर डार्कन था सेम उसी का एक पार्ट है डार्कर कलर। ये बेसिकली उसका एक एक्सट्रीम वर्जन है। अब कैसे है एक्सट्रीम वर्जन, अब देखें इसमें ये क्या करता है, हमारी जो लेयर है जिसके ऊपर हमने blend mode डाल के रखा है, ये सिर्फ उनके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आने देता और जो चीज़ें हटानी है वो हटाता है। अब जैसे अब अगर हम देखें हमारे पास में 100 है तो ये बेसिकली 30 का गैप लेकर के चलता है। अभी देखो मैंने 30 का गैप डाल के रखा है। अब अगर मैं इसको नीचे की तरफ लेकर के आऊँ, राइट, तो अगर आप यहाँ पे देखें तो ये धीरे धीरे गायब हो जा रहा है। क्यों हो रहा है गायब? क्योंकि ये अगर आप मैं इसको बढ़ाऊँ तो ये अगर आप देखें तो अभी मैं इसको इसका जो कलर है वो सेम देखूँ तो हमारे पास में क्या हो रहा है, जस्ट अ सेकंड गाइस, इसको मैं वापस से चेंज करता हूँ। अभी अगर देखो मैंने इसको कर दिया यहाँ पर, ठीक है, इसको मैं बंद करता हूँ। अभी अगर मैं इसकी ब्राइटनेस चेक करूँ 60 है, ठीक है जी। अभी मैंने इसको ऑन किया यानी कि कोई ना कोई इफेक्ट आना चाहिए। अभी भी अगर मैं इसकी चेक करूँ तो 60 ही है, which means ये जो हमारी लेयर है इसके ऊपर कोई इफेक्ट ज़रूर नहीं आने देता, लेकिन हमारे कुछ कलर्स को ये यहाँ से गायब करता रहता, राइट। यानी कि आपकी लेयर अफेक्ट नहीं होगी लेकिन ये वहाँ से गायब हो जाएगी। कैसे? अभी देखो अगर मैं बढ़ा रहा हूँ, इसके जो इफेक्ट्स हैं वो जो है जैसा जो इसकी ब्राइटनेस थी पहले वो अभी भी वही है, कलर भी सब कुछ सेम है, बस अब किया इसने इतना है कि इसके ऊपर के जितने की ब्राइटनेस के थे ये सारे के सारे उसने यहाँ से कैंसिल आउट कर दिए। सो ये था हमारा डार्कन ग्रुप। I hope कि आपको डार्कन ग्रुप कैसा काम करता है और नॉर्मल ग्रुप कैसे काम करता है, I hope कि समझ में आया होगा। अगर अच्छी लगी वीडियो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।